जैसा कि आप जानते हैं 2023 में जिन छात्रों ने 11th class में एडमिशन कराया था, यानी जो inter session 2023-25 के छात्र थे, उनका registration date घोषित किया गया था 20 सितंबर से लेकर के 11 अक्टूबर 2023 तक। लेकिन 25 तारीख को, इससे पहले कि 11th का registration शुरू होता, 25 तारीख को ये registration date रद्द कर दिया गया। कह दिया गया कि अपरिहार्य कारणों से संप्रति सत्र 2023-25 के लिए ऑनलाइन सूचीकरण यानी कि registration या फिर अनुमति आवेदन जो भरा जाना था उसको स्थगित किया जाता है और उक्त सत्र के लिए यानी कि 2023-25 के लिए अर्थात 11th के registration के लिए अलग से बाद में सूचना प्रकाशित की जाएगी। अक्टूबर आ चुका है, अभी तक 11th के registration का डेट दोबारा जारी नहीं किया गया, तो ये डेट जारी कब होगा? और इसके अलावा जो पहले शर्तें नियम वगैरह सब आए थे वो वही रहेंगी, जो नोटिफिकेशन आया था, जो पैसे कहे गए थे, registration फॉर्म जारी किया गया था, वो सब वही रहेगा या अलग रहेगा, registration शुरू कब से होगा, सारी बातें बिल्कुल विस्तार से क्लियर होने वाली है इस वीडियो में। इसके लिए सिंपली सबसे पहले गूगल में सर्च करना है आपको Skylight Study लिख करके, और जब ये आप सर्च कीजिएगा तो सबसे ऊपर जो रिजल्ट आएगा उसको सिंपली क्लिक करके ओपन कर लेना है। थोड़ा सा नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करने पर एक पोस्ट नजर आएगा 11th के registration का 2023-25 के लिए, Bihar board 11th class registration 2023 for inter exam 2025। जाहिर सी बात है भाई, जो 23 में registration कराएंगे उनका एग्जाम 2025 में इंटर का होगा। तो यहाँ पर देखिए इस पोस्ट में आपको पुराना वाला registration date दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है कि 20 सितंबर से लेकर के 11 अक्टूबर तक registration होगा, लेकिन चूंकि इस registration date को cancel कर दिया गया है इसलिए हम आगे समझते हैं कि ये दोबारा registration date आएगा कब। देखिए registration date या फिर एग्जाम फॉर्म डेट, मैट्रिक का एग्जाम फॉर्म भी भरा रहा था, इंटर का एग्जाम फॉर्म भी भरा रहा था और 11th का registration भी चल रहा था, शुरू हो गया था। इन तीनों चीज़ों को अचानक से बंद कर दिया Bihar Board ने। इसमें मैट्रिक का फॉर्म डेट आ चुका है, इंटर का भी फॉर्म डेट यानी एग्जाम फॉर्म भरने का डेट आ चुका है। Registration जो 11th वाला रद्द किया गया था ना, उस registration date को दोबारा अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन ये अक्टूबर में कभी भी जारी हो सकता है, कभी भी जारी हो सकता है। यहाँ पे कुछ बच्चे ये भी सवाल कर रहे थे कि जिन बच्चों का 11th में एडमिशन कराना छूट गया है, क्या उनको दोबारा से एडमिशन कराने का मौका मिलेगा? तो देखिए इसकी भी संभावना है कि चांस मिले, क्योंकि जो ऐसे बच्चे थे जिन्होंने कंपार्टमेंटल से मैट्रिक का एग्जाम दिया था, उनका रिजल्ट लेट से आया, तब तक इंटर के एडमिशन का डेट खत्म हो गया था, तो हो सकता है कि उनको एडमिशन का मौका दे, उसके बाद फिर से 11th का registration कराने का मौका दे। तो 11th का registration अक्टूबर महीने में कभी भी शुरू हो सकता है। अब रही बात कि इसमें कितना पैसा लगेगा, 11th का registration में कितना पैसा लगेगा, तो देखिए पैसा जो लगेगा वो पहले वाला ही लगेगा। नियमित छात्र, अधिकतर बच्चे नियमित ही होते हैं, रेगुलर ही होते हैं, उनको 515 रुपया देना होगा registration शुल्क के रूप में। लेकिन यहाँ पर मैं स्पष्ट कर दूं कि आपका जो प्लस टू स्कूल है, आपका जो कॉलेज है, इस 515 रुपये में हो सकता है कुछ पैसे और जोड़ करके ले, क्योंकि कुछ कॉलेज के चार्जेस होते हैं, कुछ प्लस टू स्कूल के चार्जेस होते हैं, वो भी आपसे जोड़ करके लिया जा सकता है। ऐसे बोर्ड का, Bihar Board का शुल्क कितना है 11th registration का, तो 515 रुपया। और अगर आप प्राइवेट कैटेगरी से हैं, अगर आपने ओ के माध्यम से रेगुलर से एडमिशन नहीं कराया, प्राइवेट हैं, स्वतंत्र हैं, तो उनके लिए 915 है। लेकिन अधिकतर बच्चे किस कैटेगरी में आएंगे? तो Bihar Board से मैट्रिक पास करने वाले बच्चे जो कि रेगुलर कैटेगरी में है, जिन्होंने OFSS से एडमिशन कराया है, जिनका बजाबते ऑनलाइन हुआ, मेरिट लिस्ट आया, वैसे बच्चे हैं रेगुलर बच्चे। और अगर आपने मैट्रिक किसी दूसरे बोर्ड से पास किया है, यानी CBSE से पास किया या किसी और दूसरे स्टेट के बोर्ड से पास किया है, तो ऐसे बच्चों का शुल्क जो है, रजिस्ट्रेशन शुल्क 11th का 715 है। बाकी जो ये कॉलेज का फ़ी है या फिर प्लस टू स्कूल का फ़ी है वो अलग से इसमें जोड़ लिया जाएगा। तो 515 और 715 यही दो फी है। Bihar Board से मैट्रिक पास करके इंटर में एडमिशन कराने वालों का 515 रुपया हो गया, और किसी और बोर्ड से मैट्रिक यानी 10वीं बोर्ड का परीक्षा पास करके इंटर में Bihar Board से अगर एडमिशन कराए हैं तो ऐसे बच्चों का 715 रुपया। यहाँ पर एक बात मैं और स्पष्ट कर दूं, अगर आपने मैट्रिक किसी और यानी कि टेंथ क्लास किसी और बोर्ड से पास करके Bihar Board से इंटर में एडमिशन कराया, 11th में एडमिशन कराया है, तो आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम में माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी जमा करना पड़ेगा, वो भी ओरिजिनल। तो अगर हो सकता है किसी बच्चे से एडमिशन के टाइम ही माइग्रेशन सर्टिफिकेट ले लिया गया हो, अगर एडमिशन का टाइम आपसे ले लिया गया तब दोबारा नहीं मांगा जाएगा, और अगर नहीं लिया गया तो रजिस्ट्रेशन के टाइम में ओरिजिनल माइग्रेशन सर्टिफिकेट जमा ले लिया जाएगा। इसलिए उसका एक फोटो कॉपी करा के अपने पास जरूर रख लें। यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था ना, वो नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, और उसके नीचे आपको जवाब दिया गया है कि ये Bihar Board के 11th class के रजिस्ट्रेशन में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कौन कौन से कागजात लगेंगे। तो देखिए डॉक्यूमेंट में आपका इतना सारा डॉक्यूमेंट लग सकता है। सबसे पहले तो है क्लास 11th का एडमिशन रसीद। हालांकि ये कोई ज़रूरी नहीं कि मांगा ही जाए, आपके कॉलेज पर डिपेंड करता है, मांग भी सकता है, नहीं भी मांग सकता है। फिर क्लास 11th का रजिस्ट्रेशन फॉर्म पूरा भरा हुआ, ये क्लास 11th का रजिस्ट्रेशन फॉर्म दो तरह का आता है, एक ब्लैंक आता है जिसमें बच्चों को सारे डिटेल भरने पड़ते हैं, और एक छपा हुआ आता है। तो छपा हुआ किसका आएगा, जो रेगुलर बच्चे हैं जिन्होंने OFSS के माध्यम से एडमिशन कराया है उनका फॉर्म छपा हुआ आया है, जिसको सही सही भरने का तरीका आप यहाँ क्लिक करके देखिए, यहाँ पे है ना 11th रजिस्ट्रेशन फॉर्म सही सही कैसे भरें, यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो वो फॉर्म छपा हुआ, उसमें फोटो वगैरह डिटेल वगैरह सब छपे हुए हैं, वो आप देख सकते हैं। तो वो फॉर्म आपको पूरा भर करके जमा करना होगा। मैट्रिक के मार्कशीट का जो फोटोकॉपी है वो लगाना पड़ सकता है। फोटो अगर मान लो कि छपा हुआ आया है तब तो ठीक, नहीं छपा हुआ आया है तो वहाँ पे चिपकाना पड़ेगा। आधार कार्ड की photocopy, email ID, mobile number, bank passbook, migration certificate जो दूसरे बोर्ड के यानी कि जिन्होंने मैट्रिक किसी और बोर्ड से पास किया उनके लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट, या जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र, ये सब ऑप्शनल में है। अब देखिए ये ग्यारह डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिए गए हैं ना, ग्यारह में कोई जरूरी नहीं कि आपका कॉलेज सब का सब मांगे ही, आपका कॉलेज इसमें से हो सकता है कुछ मांगे कुछ ना मांगे, जो भी मांगे आपको वहां पर जमा करना है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यहां पर मैं एक बात और स्पष्ट कर दूं, अगर आपका कॉलेज छपा हुआ फॉर्म आपको नहीं देता, अगर उसमें डिटेल छपे हुए नहीं दिखते हैं, तो ऐसे कॉलेज में जो ब्लैंक फॉर्म मिल रहा है वो भी भरने से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, वो भी भर करके आप जमा कर सकते हैं, उसमें भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात यह कि कुछ कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं ना जो अपने स्तर से 11th के रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करवाते हैं, फॉर्म भरवाते हैं, साइबर कैफ़े वगैरह से भरवाते हैं। तो ये सब नहीं, कुछ ही कॉलेज ऐसे हैं जो ऑनलाइन करवाते हैं। तो अगर आपका कॉलेज भी ऑनलाइन अलग से करवा रहा है तो आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। कुछ बच्चों का सवाल ये भी था कि हमारे यहाँ जो हमारा कॉलेज है, प्लस टू स्कूल है, उन्होंने फॉर्म भरवा कर जमा ले लिया है या फिर ऑनलाइन करवा लिया है, फ़ी वगैरह सब जमा हो गया है रजिस्ट्रेशन का, तो हमारा क्या होगा। देखिए, अगर आपने पहले से फॉर्म जमा कर दिया है रजिस्ट्रेशन वाला, चूंकि डेट आ ही गया था, तो अगर आपने पहले वाला फॉर्म जमा कर दिया है, पैसे जमा कर दिए हैं, या फिर अगर ऑनलाइन हो रहा था और आपने ऑनलाइन कर दिया है, तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपका पहले वाला ही शुल्क से, यानी पहले वाले फॉर्म और पैसा जो भी आपने जमा किया उसी से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, जब भी ये डेट दोबारा Bihar Board जारी करेगा तब। तो इसलिए घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि जैसे ही दोबारा नया डेट 11th के रजिस्ट्रेशन का आए, आपको एक बार अपने स्कूल कॉलेज से मिल करके पूछ लेना है कि हाँ भाई हमको कुछ करना पड़ेगा, जो पहले रजिस्ट्रेशन हुआ हमारा उसमें कुछ करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, ये आपको स्पष्ट पूछ लेना है। तो रजिस्ट्रेशन डेट अक्टूबर में आने जा रहा है। इसके अलावा कहीं कोई अगर आपको डाउट हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।